श्री मारी माता मंदिर Karachi, Pakistan में एक निर्माणाधीन हिंदू मंदिर है। जून की शुरुआत में पुजारी द्वारा विभिन्न देवताओं की मूर्तियां लाई गई थी। मूर्तियों को मंदिर के पास रखा गया था जहां पुजारी रहते थे और मंदिर के तैयार होने पर उन्हें स्थापित किया जाना था। Pakistan में एक हिंदू समुदाय रहता है। एक चौंकाने वाली घटना में 8 जून 2022 को कुछ लोगों ने मंदिर में तोड़फोड़ की। मूर्तियों को तोड़ा गया और मंदिर में भी तोड़फोड़ की गई। मंदिर के आसपास रहने वाले प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि उन्होंने देखा कि 6 से 8 लोग मोटरसाइकिल पर आए और मंदिर पर हमला किया। उम्मीद थी कि जल्द ही बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। हालांकि अभी तक Pakistan police की ओर से किसी को भी गिरफ्तार नहीं किया गया। घटना के बाद से इलाके में रह रहे हिंदू अब डर के साये में जी रहे हैं क्योंकि उन्हें कोई सुरक्षा नहीं मिली। भारत सरकार को Pakistan में अल्पसंख्यक हिंदू समुदाय के खिलाफ इस कृत्य की निंदा करते हुए देखा गया क्योंकि समुदाय को कोई सुरक्षा नहीं है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता Arindam Bagchi ने कहा, Pakistan में हिंदू समुदाय को अक्सर लक्षित हमलों और यातनाओं का सामना करना पड़ता है। अब एक मंदिर में तोड़फोड़ की गई है। हिंदू संस्कृति का सम्मान होना चाहिए। हम भारतीय इसे स्वीकार नहीं करेंगे। हमने Pakistan सरकार से उनकी अल्पसंख्यक समुदायों की सुरक्षा और भलाई सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। इससे पहले अक्टूबर 2021 में सिंध के Kotri स्थित एक ऐतिहासिक मंदिर पर कुछ लोगों ने हमला किया था। हम इसका कारण नहीं समझ पा रहे हैं। मानवाधिकार कार्यकर्ताओं का कहना है कि Pakistan में महिलाएं, बच्चे, अल्पसंख्यक, मीडिया आदि सुरक्षित नहीं है और बहुत खराब स्थिति में है। देश में हिंदू, ईसाई और सिख महिलाओं का जबरन धर्म परिवर्तन एक आम बात हो गई है।
वे अत्याचारों से भयभीत हैं। एक दिलचस्प तथ्य में Pakistan ने नुपुर शर्मा की पैगंबर मोहम्मद पर अपमानजनक टिप्पणियों के लिए आलोचना की थी। उन्होंने भारत को सभी धर्मों का सम्मान करने की सलाह दी थी। लेकिन कितने पाखंडी हैं, खुद हिंदू मंदिरों में तोड़फोड़ कर रहे हैं, सम्मान कहाँ है?